हेलो दूस्तों कैसे आप लोग आज आप फिर से तंके बल पर आ गए तो चले शुडू करते हैं तो पीसले वीडियो में हमने स्क्रीन टू कॉंप्लेट किया था अब हमें स्क्रीन टू पे देखिए ये कॉंप्लेट किया हमने पीछली वीडियों में आपने नहीं देखा तो तो देख लिजिए उस वीडियो को तो अब हम चलते हैं स्क्रेंटी पर तो आगए हम स्क्रेंटी पर इसके बाद लेवर से होरिजिन इरेज़मेंट ले ले लेता हूं इसे 10% कर देता हूं यहां मैं कर दिया इसके बाद यहां इसे फिल पेरेंट कर दिया इसके बाद हम चलते हैं यूजर इंटरवेस फर एक लेफ़ील ले वाच एड है तो यह हो गया इसमें फ्रॉंट बोल्ट कर देता हूं कि इसके बाद सिसके बाद हम लेवर से और इसे मैं यहाप पर से यहाप पर से 10% और यहाप पर से से फिल पर रेंड कर देता हूं इसके बाद हम चलते हैं लेबल ले देता है और एक और इस लेबल पर हम लिख देता है लेख देता है कि लेबल लेने के बाद मैं इस पर लिख देता हूं क्लिक और टास्क टू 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 गो एड टू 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 टाक्स ट्री तो यह लिख दिया मैंने इसके पाद यहाँ पर फ्रांट बॉल्ड कर देता हूं कि इसके बाद एक बटन ले लिते हैं और यह पर बटन देखते हैं 16 लिख देता हूं इसके बाद हाइड इसे कर देता हूं मैं 12 और विट लिख देता हूं हमें 60 यह ठीक ही लग रहा है अब इसे इसके बाद इसके बाद हम चलते हैं फ्रांट बॉल्ड कर देता हूं इसके बाद बटन अरू पर लिख देता हूं मैं टास्क टू तो लिख दिया मेंने टाक्स टू इसके बाद और एक लेट से होरीजिन टर्सकॉल एरिज्मेंट ल इसे यह पर फिल प्रेंट कर दिया उसके बाद इसके बाद यह पर एक लेपल उसके बाद यह पर मैं लिख दीता हूं यह पर यू आर यूर नहीं यार यूर गोईग यूर गोईग यूर गोईग यूर गोईग तो अनमाने इनज्ट क्लिकिंग ओने तो यह पर लिख दे है मैंने इसे में यह पर लिखने के बाद इसके बाद हम चलते हैं यूजर इंटरफेस ने लिए और एक स्कॉर्ड एर्जमेंट ले लेता हूं और इसे लिख देता हूं मैं 5% और और फिल्ट परेंट कर दिया उसके बाद हम चलते हैं एक्स्परिमेंटल फे लक्ता हैं एक एक्समेंटल ले ले लिता हो उपर और आप ईनशे लनषन लागा देता हूं मैं तो यह लागा दिया उपर और नीचे लाँ स्क्रौर्लैबल करते दहें इसे इसके पाद इंटेस्टेट एक ले लिए मभा जितने चाहिए इंटेस्टेट ले सकते मैंने पर दुछ ही लिए हैं तो आप प्र बोक्स पर आ गया है हम तो फिर से डिजाइनेुर इस धितने थे तो यह के नहीं पिशलते हैं blocks तो अब लेटे हैं Screen 3 inetialize तो यहांपर call add move banner add loaded उसके बाद लोड़ यहांपर set admob visible to तो यहांपर से logic ले लेता हूं मैं यह रेक logic से प्रूल लेता हूं वह डूपलिकेट कर दिया मैंने बैनार टूरा कर दिया इसके पाद इसे भी डूलिएट कर दिया और वहां लगए समने इसके बाद इंटेस्टिल एट कर लगद या डंम है नम बर टू इंटेस्टिल-एट भी लगद लगद लेना मैंने तो दो लिया है उसके बाद बटन पह आ जाते हैंANS तो बटन जो इसके बाद हम बटन पर चलते हैं, हैं आफर चलते हैं वया बटन ऑन ग्लिक तो इसके बाद हम चलते हैं पर लिख देता हूँ स्क्रीन एस यह सी आर डॉबली एन स्क्रीन पूर तो यह पर हो गया आप चलते हैं डिजैनर पर देख लिजी आप यह हो गया डिजैनर पर आ गया हम तो इसके बाद अब हम आ गया है स्क्रीन फोर पर तो इसके बाद एड़ मुव बेनर एड़ ले ले लेता हो एक मेया से और उसके बाद और इंटर स्कॉर एरेज्मेंट इसे सेम वहाँ पर स्क्रीन 3 पर जो किया था वही कट दीजिए 10% और वेट को यह अपर से पूसके बाद लेदे ले ले लेता है ईूझरीटरफेश से एक लेवर लेना चाहिए मुझे लगते है लेवरल तो ले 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 लेया मैंने यापर तो इस पर लिख देता हूँ लिवर मैं लख रोवर में सब तो लिग्दिया मैंने यह आγα गया इसके बाद फ्रांट बोल्ट कर देता हो यह पर से है इसके बाद ले ऊंसे और एक स्कॉल एलिटे हैं यह उपर सिम इसे कर देता हूं में 10% और वाइट कर देता हूं में फल्पेरेंड इसके बाद इसके बाद देखते हैं ठीक हैने के नहीं सब तो सब ठीक है लेकरा है अभी तो इसके बाद और एक लेबल ले तो मैं यहाँ पर सिम बहाँ पर जो लिखा था मैंने स्क्रीन दियों पर बही लेख देता हूँ यहीं क्लिक अन टास्क ठीये वह गांट टास्क टिंट दूट टो फिर्ट इसक फूर तो यह पर समय टास्क को बड़ा कर देता हूँ त्वराब टास्क टमबराऊ होगया है फ्रॉंट बोल्ड कर दिया मैंने इसको इसको इसके बाद हम एक बट्न ले लिए ते गे को बट्न फ्रेंट बोल्ट साइज कर देते यहाँ पर से कि हम साइजे मैं यहाँ अटर लिग दिया उसके बादफ ट् के बाद है कि अब लग दे तो तो फेल परसेंट और यहाँ पर नहीं नहीं यह वसक्त ही परेट में लिख दिट ऋ हो गया थेंक्यू दूस्तों लाइक कर दिजिए इस वीडियो को और हमार चनल को सस्क्रीब कर दिजिए